हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। मेरे यूट्यूब चैनल Satnam Kour में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज मैं आपको ये जो पैक बताने जा रही हूँ आपकी स्किन के लिए बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। इस घर की साफ़ सफाई में अगर आप पार्लर नहीं जा पा रहे हैं, अगर आपको टाइम नहीं मिल रहा है, तो दिवाली को तीन दिन बचे हैं, आप तीन दिन में इसको लगाना शुरू कर दीजिए और देखिए दिवाली के दिन आपकी स्किन कितनी ग्लो करेगी, कितनी ज़्यादा चमक आ जाएगी। ऐसा लगेगा जैसे आप पार्लर से फेशियल करवा के आए हों। फ्रेंड्स, हाइपर पिगमेंटेशन को, पिंपल्स को, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स को क्योर करने वाला ये पैक आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। घर की चीज़ों से बना हुआ ये पैक आपकी स्किन को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा, क्योंकि घर की जो चीज़ें रहती हैं, जो आयुर्वेदिक चीज़ें रहती हैं, उससे हमारी स्किन को कोई भी नुकसान नहीं होता। बेझिझक आंखें बंद करके आप इसका उपयोग कर सकते हैं अपनी स्किन पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने एक कांच का बाउल लिया जिसमें मैंने दो बड़े चम्मच दही डाली है। दही हमारी स्किन और बालों दोनों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। दही में विटामिन सी, लैक्टो एसिड बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, जो हमारी स्किन में ज़बरदस्त ग्लो लाती है। दही दही हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करती है, डिहाइड्रेट रखती है। यहाँ पर मैंने एक चम्मच गुलाब जल लिया है, तीन से चार पिंच मैंने कस्तूरी हल्दी ली है। फ्रेंड्स, अगर आपके पास किचन वाली है तो एक ही पिंच लीजिएगा। कस्तूरी हल्दी हमारे चेहरे में निखार लाती है, हमारे पिंपल्स को ठीक करती है। ये जो पैक एंटी एजिंग का भी काम काम करेगा। अगर आपके स्किन में रिंकल्स आ गए हैं या स्किन लटक गई है या फाइन लाइंस आ गई है, उसको भी ठीक करेगा ये पैक दोस्तों। अब मैंने यहाँ पर लिया है आधा चम्मच चंदन का पाउडर, आधा चम्मच मैंने Orange peel powder और आधा ही चम्मच मैंने बेसन लिया है। अगर आपके पास Orange peel powder नहीं है तो आप संतरे का जूस भी ऐड कर सकते हैं। अगर संतरे का जूस भी नहीं है तो आप इसमें नींबू की पाँच से छः ड्रॉप बूंदे भी डाल सकते हैं। अब मैं क्योंकि Orange peel powder में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है, जो हमारी रंगत को निखारता है, हमारी स्किन से पिंपल्स को ठीक करता है, वाइट सेट्स ब्लैक सेट्स की प्रॉब्लम को क्योर करता है। चंदन का पाउडर हमारी स्किन को निखारता है, हमारी स्किन को साफ़ रखता है, डार्क स्किन में ग्लो लाता है। और जो बेसन होता है वो अपने आप में एक क्लिनजिंग का काम करता है, हमारे रिंकल्स को, हमारे पिंपल्स को, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स को ठीक करता है, अनचाहे बालों को क्योर करता है। इसमें मैंने आधा चम्मच हनी ली है।
और पाँच से छः ड्रॉप मैंने यहाँ पर कोकोनट ऑयल की ली है। हनी हमारी स्किन को टाइट रखती है, डिहाइड्रेट रखता है, मॉइस्चराइज करता है। कोकोनट ऑयल मैंने इसलिए लिया है क्योंकि ठंड शुरू हो रही है, जिससे हमारी स्किन ड्राई मत रहे, डिहाइड्रेट रहे। ऑयली, नॉर्मल सब इस स्किन वाले इस पैक को यूज़ कर सकते हैं। मेंस, वुमेंस, गर्ल्स, बॉयज़ सब इसको यूज़ कर सकते हैं। इन सबको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद मैंने इसे अपने फेस और नेक में अच्छे से अप्लाई कर लिया था। फ्रेंड्स, पैक लगाने से पहले आप अपना फेस साफ़ सुथरे पानी से धो लीजिएगा। नहाने जाने से पंद्रह मिनट पहले आप इसे लगा लीजिए। अगर आपके पास समय नहीं है तो रात को भी इसे आप लगा कर साफ़ सुथरे पानी से धोकर सो सकते हैं। मैंने इस पैक को अपने फेस और नेक में अच्छे से लगा लिया था। अब लगाने के बाद मैंने इसे पंद्रह मिनट छोड़ दिया था। पंद्रह मिनट बाद देखिए मेरा एट्टी परसेंट पैक ड्राई हो गया था। अब हम इसे रब करके निकालेंगे। रब करके निकालने से हमारी स्किन में जो अनचाहे बाल हैं वो पूरी तरह से निकल जाएंगे। ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स हैं आपकी स्किन में वो भी क्योर हो जाएगी। डार्क स्किन वाले इसे ज़रूर यूज़ कीजिए। धीरे धीरे कलर साफ़ होना शुरू हो जाएगा इस पैक से और स्किन में ग्लो आ जाएगी। जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है उनके लिए भी ये पैक बहुत अच्छा है। आप इसे फ्रिज में स्टोर करके एक हफ़्ते के लिए रख सकते हैं। केमिकल वाला आप फेस वॉश यूज़ करते हैं उसको अवॉइड कीजिए और इसको लगाना शुरू कर दीजिए। आप देखेंगे कि पंद्रह दिन के अंदर ही आपका चेहरा कितना ग्लो और शाइन करना शुरू कर देगा। इसका रिज़ल्ट फर्स्ट बार यूज़ में ही आपको दिखना शुरू हो जाएगा। देखिए मैंने अच्छा से दो तीन मसाज देकर, दो तीन मिनट मसाज देकर अपने फेस को धो लिया था। फेस धोने के बाद आप मेरे फेस का रिज़ल्ट देखिए कितना गजब का रिज़ल्ट आया है दोस्तों। कोई भी फेस पैक हम अप्लाई करते हैं, चाहे वो ऑयली स्किन वाले हो, चाहे ड्राई, चाहे नॉर्मल, तो स्किन थोड़ी सी ड्राई हो जाती है। तो आप अपना कोई भी मॉइस्चराइज़र अपना अपने फेस में यूज़ कर लीजिए। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा एलोवेरा जेल लिया था और इसमें एक बूंद मैंने कोकोनट ऑयल की डाली थी। मैंने इसको अपने फेस में अच्छे से लगा ली। अच्छे से लगाने के बाद मैंने दो से तीन मिनट अच्छे से मसाज दी थी अपने फेस में। दोस्तों इतना ज़्यादा ज़बरदस्त पैक है ये। आपको कहीं फंक्शन में जाना है, पार्टी में जाना है, आप इस पैक को तीन से चार दिन पहले से ही लगाना शुरू कर दीजिए। आप इसे बारह महीने यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। अच्छे से मसाज दीजिएगा आप अपने फेस में। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं।